Hello everyone, welcome to education is my future. तो बच्चों, आज हम CLASS-5 ये पार्ट टू है। पार्ट वन हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। ये चैप्टर का नेम है A Snake Charmer's Story, एक सपेरे की कहानी है। E V S N C E R T book solution है और ये page number nineteen to twenty one. Explanation Hindi में आपको मिलेगा। कंप्लीट क्वेश्चन आंसर हम लोग कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है, have you ever seen animals being used for entertainment of people, for example in a circus, on the road और इन अ पार्क। तो इसमें आपको क्वेश्चन में पूछ रहा है, क्या आपने कभी जानवरों को खेल या डांस, जो प्ले या डांस या कभी आपने देखा है? वो तो एंटरटेनमेंट में आपने, अ, देखे होंगे, जैसे, अ, इन ए सर्कस, सर्कस में देखे होंगे, या ऑन द रोड, रोड पर देखे होंगे, सड़क पर, या इन अ पार्क, यानी पार्क में भी आप देखे होंगे। तो कुछ क्वेश्चन है, when and where did you see this, ये क्वेश्चन है। ये इसमें क्वेश्चन पूछ रहा है कि आ, कब, आ, कब और कहाँ आपने देखा है ऐसा एनिमल्स। तो आंसर है I saw animals being used for entertainment of people in a circus. तो ये आप लिख सकते हैं कि हमने सर्कस में ऐसा, अ, एंटरटेनमेंट में हमने देखा था। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, which animal show did you see. ये क्वेश्चन में पूछ रहा है किस जानवर का खेल आपने देखा है, कौन सा, विच जो, जो जानवर का, अ, शो आपने देखा है, सी जो देखा है, कौन सा जानवर है, एनिमल्स है। तो the circus had lions, elephants, dogs, hippo and monkey. इन सबों के हम लोग ने, आप ये लिख सकते हैं द सर्कस, सर्कस में आप लोगों ने देखा होगा elephant, dogs, hippo and monkey, उसमें जो एक्टिविटियाँ करते हैं आप लोगों ने देखा ही होगा। How did people behave with the animals in the show. तो इसमें क्वेश्चन पूछ रहा है जो एनिमल होते हैं उनके प्रति लोगों का कैसा व्यवहार होता है, जो, उम, लो, पीपुल लोगों का बिहेव, व्यवहार कैसा होता है एनिमल के साथ। तो the behaviour of most of the people was good toward the animal, उन लोग का व्यवहार अच्छा होता है, ठीक है, लोगों के प्रति उन लोग का व्यवहार अच्छा होता है। Was anyone teasing the animals how. इसमें पूछ ले क्या जानवर आपको कभी कभी भी परेशान भी कर रहा है था कभी और कैसे किया? तो आप आप ये ये कुछ इसके आंसर है। Nobody was teasing the animal. हमें आ, कभी हमें एनिमल एनिमल को जब आप टीसिंग नहीं करेंगे यानी चिढ़ाएँगे नहीं तो आपको परेशान नहीं करेगा। बट लेकिन वंस द इन जू, जब कभी कभी आपने जू गए होंगे तो देखे होंगे कि जब बच्चे जब उन एनिमल्स को आप टीसिंग करते हैं तभी आपको काटने के लिए या पकड़ने के लिए वो सोचता है। लेकिन वंस वंस ए जू लिखा है बट लेकिन once a zoo I have seen some peoples throwing water bottle at a bear. यानी जो भालू होते हैं उनके अगर हम ऊपर हम पानी फेंकें या मंकी के ऊपर भी हम पानी फेंकते हैं तो टीसिंग उनका टीसिंग बिहेवियर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what kind of question come to your mind after seeing. जब आप जब आप दैट एनिमल शो सॉरी तो जब आप खेल देखकर आपके दिमाग में किस किस तरह का क्वेश्चन उठता है? ओ सॉरी इसमें मतलब मान लीजिए अगर आप एक वाट काइंड क्वेश्चन मतलब आपके जब आप किस तरह का आपको क्वेश्चन दिमाग में आता है आता है किस तरह का क्वेश्चन तो आप लिख सकते हैं many question come to my mind after seeing the animal show. जब हम मैक्सिमम क्वेश्चन जब अनेक प्रकार के हमारे दिमाग में क्वेश्चन आता है, जैसे देखिए क्वेश्चन के जैसे एग्जाम्पल एग्जाम्पल है जैसे is it fair of exploit animals for our entertainment. Entertainment के लिए हम लोग मेलों में जाते हैं, वहाँ भी एनिमल्स को देखते हैं। How those animal are caught, कुछ वहाँ भी कुछ एनिमल्स होते हैं उसी आर ट्रेंड, वो ट्रेंड होते हैं, उनको सब कुछ सिखाया रहता है, ठीक है। जब उनको सिखाया रहता है तो आप वो, वो अलग अलग एक्टिविटी कर लेते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Imagine that you are an animal in cage, think how you would feel, complete the following sentence. तो आपको सब इमेजिंग यानी मान लीजिए आपको आप कुछ एक जानवर हो, सपोज दैट आप मान लीजिए एक इमेज इमेजिंग करना है आपको कि मतलब आप एक एनिमल्स हो, ठीक है, एनिमल हो और आप कैद हो, यानी इन ए कैग आप कैद हो थिंक अब आप कैद हो एंड आप उस समय आप फीलिंग करो कि आपके साथ कैसा फील होगा। तो कुछ सेंटेंस दिए गए उसको आपको कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंस उसको कंप्लीट करना है, ठीक है? तो I am afraid when मुझे जैसे मुझे डर लगता है, जब आप मान लीजिए अगर आपको कैद कोई कर लगता अगर कैद कर लेता है तो मुझे डर लगता है जब I I am afraid when मुझे कब डर लगता है? My trainer beat me at cage a mistake जब हमारे साथ कोई ट्रेनर गलती करता है तो मुझे डर लगने लगता है उस टाइम। जब हम देखिए, ये लायन है, इसकी फीलिंग हमको सपोज़ दैट अपने पे लेनी है, तभी हम उसकी भावनाओं को समझ पाएँगे, राइट? जब हम उनकी भावनाओं को भावनाओं को समझेंगे तभी हम, देखिए, ये देखिए, ये लाइन है। जब हम लाइन के, लाइन को सपोज़ दैट अपना समझेंगे तभी इसकी, इनकी भावनाओं को हम समझ पाएँगे। आई विश यू जब मेरी इच्छा होती है, क्या मेरी इच्छा होती है? कुड इंजॉय माई फ्रीडम मेरी भी इच्छा होती है, अगर आप बंद रहेंगे तो आप भी सोचेंगे कि मैं फ्री हो जाऊँ, फ्री घूमूँ फिरूँ। तो ऐसा फीलिंग होता है कि जैसे कैसे कब मैं खुल जाऊँ और कब मैं फ्री हो जाऊँ, मेरी इच्छा ऐसी होती है, ठीक है? अपनी इच्छा ऐसी होती है। I am sad when जब उदास होते हूँ, जब उदास होता हूँ तब कैसी फीलिंग आती है? जब जब हम लोग उदास होते हैं तो I remember my friend in the jungle. तो ये लाइन ये लाइन है। सपोज़ दैट आपको लाइन लाइन बनना है, ठीक है? आपको लाइन की रोल करना है इसमें। आप लाइन जैसे एक लाइन की फीलिंग इसमें पूछ रहा है। तो उस समय अगर आप लाइन की जगह आप होते तो यही सोचते I remember my friend in the jungle की कब मैं अपने फ्रेंडों की याद आती है, जंगल में, जंगल के अपने फ्रेंडों की याद आती है। If I had a chance I would तो इसमें क्वेश्चन है, यदि इफ़ यदि आ, मुझे मौका मिलता तो मैं रन टू द फॉरेस्ट मैं जंगल की तरफ़ दौड़ जाता। ठीक है, ये लाइन यही इसके माइंड में चल रहा है कि कब मैं फ्री हो जाऊँ और कब मैं जंगल की तरफ़ भाग जाऊँ। I do not like it at all when मुझे यह बिल्कुल भी पसंद नहीं होता, इसको बिल्कुल भी पसंद क्या नहीं होता? पीपुल टीस मी कि लोग, पीपुल यानी लोग, लोगों को बोला है कि लोग मुझे टीस यानी चिढ़ाना, मुझे चिढ़ाते हैं लोग तो ये मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, लाइन बोल रहा है। ठीक है, तो नेक्स्ट पे जाते हैं। डू you know, क्या आप जानते हैं? क्या आप जानते हैं? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको एग्जाम में भी आ सकता है, आप नोट कर लीजिएगा। और लिखा है of the many kinds of snake found in our country. तो आपको आपको पता होगा, आप, आपको पता होगा कि हमारे देश में अनेक प्रकार के सा, सा हमारे देश में कई प्रकार के सांप पाए जाते हैं our country हमारे देश में। Only four type snake are poisonous. Only यानी केवल चार प्रकार के हमारे देश में सांप पाए जाते हैं। कौन कौन पाए जाते हैं? They are cobra, common krait, Russell v viper, Dubia and saw scaled viper Afai. Cobra, इसको जिसको नाग बोलते हैं, ये देखिए कोबरा है, एक मिनट, ठीक है, अभी आपको पूरा दिख रहा होगा। तो ये देखिए, ये है कोबरा, ये है कोबरा, इसको नाग, इसको हिंदी में नाग बोलते हैं। ये है, ये देखिए, ये कॉमन, क्या बोलते हैं इसको, कॉमन करैत, ये है कॉमन करैत, ये कॉमन करैत का पिक्चर है, आप देख सकते हैं इसमें। और ये है अफाई, इसको स्केल्ड वाइपर, सा स्केल्ड वाइपर बोलते हैं देखने में ये, इसको ये है। और एक लास्ट है दुबैया, इसको रसेल is wiper बोलते हैं। तो ये चार प्रकार के हमारे देश में सांप पाए जाते हैं। A snake has two hollow teeth. इनके जो जब भी किसी, जब ये किसी को ये काटते हैं, a snake has two, when e bite the poison enter the person is body through the fangs. जब ये क्या करते हैं, सांप जब किसी को काटता है ना, तो इस उसके क्या है, दो खोखले जहर वाले दांते को हम व्यक्ति के शरीर से जहर चला जाता है। उसके जो आगे के दो दांत होते हैं उसमें पॉइजन होता है, तो उससे जब वो काटता है तो उससे उससे मनुष्य के शरीर में, व्यक्ति के शरीर में वो पॉइजन चला जाता है। उसी के थ्रू बॉडी, उसी के थ्रू आप जाता है दांत को through. There is medicine for snake bite. और ये देखो, ये भी इम्पोर्टेंट है, जब भी कभी इस जहर से बचने का एक ही उपाय है क्या, जिस व्यक्ति को अगर सांप काटता है उसे, उसे तुरंत जहर के असर को ख़त्म करने वाली दवाई क्या है पता है आपको? वो भी जो दवा होती है, the the medicine made from the snake poison, वो भी वो सांप के ही वो सांप उसे क्या बोलते हैं उसको, वो इसको सीरम बोलते हैं, जो सांप की जहर से ही, उसके पॉइजन से ही, सांप के पॉइजन से ही वो दवा बनती है, ठीक है। और and available in on government hospital, ये सभी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में अवेलेबल रहता है। ये आपको पता होना चाहिए। आपको अगर आपको घर में या किसी को सांप काटता है तो आपको डायरेक्ट हॉस्पिटल में ले जाना चाहिए, वहाँ पे अवेलेबल रहता है, सबके हर हॉस्पिटल में अवेलेबल होता है अभी। उसको सीरम बोलते हैं, जो उसको दा वो उस अगर सांप काट लेता है तो वो सीरम होती है, सीरम को वो जहर को काट देता है। असर को ख़त्म करने के लिए वो जो सीरम देते हैं, ठीक है। और चलिए आते हैं right, like snake charmer which other people depend on animal for their livelihood. तो इसमें आपको बताना है जो सपेरों के अलावा, सपेरे को अलावा कौन कौन से लोग अपनी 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 रोजी रोटी के लिए जानवरों का निर्भर रहते हैं, मतलब अपनी अर्निंग कहाँ कहाँ से करते हैं। तो इसका आंसर होगा बिसाइड स्नैक चार्मर, ये सपेरे भी अपनी वो भी उनकी रोजी रोटी है एक तरह से। और सेकंड है many peoples like milkman, बहुत से लोग दूध बेचने वाले जो होते हैं वो भी डिपेंड रहते हैं। और पोल्ट्री फार्मर एंड टंगा वाला, ये सब ये सब भी डिपेंड रहते हैं एनिमल पे, एनिमल पे ये लोग डिपेंड रहते हैं। Farmer was washerman depend on animal for their live livelihood, ये लोग ही निर्भर रहते हैं, एनिमल्स पे निर्भर रहते हैं। वाशरमैन हुआ, फार्मर, टंगा वाला फार्मर, ये सब डिपेंड रहते हैं एनिमल्स पे। सेकेंड पॉइंट पे आते हैं हम लोग, सर्वे है, क्या एक सर्वे है, चलिए पढ़ते हैं इसको। Survey people who keep animals, survey में जानवर पालने वालों का है, क्या दिया है इसको देखते हैं। Talk to some people in your neighbourhood who keep one or more animals for their livelihood, for example a horse for a tanga, for hens of X E T C. Talk talk some peoples in your neighbourhood. तो आपने अपने स्कूल में स्कूल में या या अपने आसपास के कुछ ऐसे लोगों से बात करना है आपको जिन्होंने अपनी रोजी रोटी के लिए कोई जानवर पाला हो, ठीक है। तो उसको आपको पता करना है कि कौन सा एनिमल कौन सा एनिमल कौन पाला है। जैसे एग्जाम्पल में for example a horse for a tanga, तांगे के लिए घोड़ा का यूज़ होता है, हेन फॉर एग और एक ईग के लिए मुर्गी को पालना ज़रूरी होता है। तो ऐसे पता करना है। तो name the animals they keep, तो कौन सा जानवर है उस नेम का पता करना है। How many animals are there, वो कितने जानवर पाले हैं ये भी आपको पता करना है। Is there a separate place for the animal, क्या उनके लिए सेपरेट सुरक्षित घर है, उनको अलग एक घर है उनके लिए एनिमल के लिए, इसको आपको भी पता करना है। और नेक्स्ट पेज पे कुछ क्वेश्चन है। Look, who look after them, उनकी देखभाल कौन करता है ये पता करना है। What do you animal eat, वह क्या खाते हैं वो आपको भी पता करना है। Do you animals ever fall ill, अगर वो बीमार कभी पड़ जाते हैं, जब वो कभी बीमार पड़ जाते हैं तो what does the keeper do then, तो उनका ध्यान कैसे, क्या, कैसे रखा जाता है। Make some more question and discuss, इस तरह के अपने मन में जो भी प्रश्न क्वेश्चन है डिस्कस आपको करने हैं। Make a report on your project and read it out in the class, तो इसे ही अपने सर्वे के रिपोर्ट तैयार करना है आपको और कक्षा में इसको आपको सुनाना है। फॉर एग्जांपल मैं एक, एक क्वेश्चन आंसर मैं तैयार की हूँ, लेकिन आप कुछ डिफरेंट भी लिख सकते हैं, लेकिन मैं एक तैयार की हूँ। There, there is a milkman who lived near my house, मेरे घर के पास एक मिल्क मैन रहता है, इसे लिख सकते हैं आप। He has kept five cow, उसके पास फाइव काऊ हैं। There is a separate construction for these cow, उसके लिए उस काऊ के लिए घर भी है। The calf are kept at some distance away from the cow, जो गाय होती है उनका जो काल्फ यानी बछड़ा जो होता है उनसे दूरी पे उनको बांध के रखते हैं, नहीं अगर पास रखेंगे तो दूध पी जाएगा काऊ का, तो फिर दूध कैसे निकलेगा। Milkman and his wife look after them, वो दूध वाला और उनकी वाइफ उनकी देखभाल करते हैं। The cows eat fodder grasses it is some, वो घास खाते हैं, को जो गाय होती है वो घास खाती है। Some time when any cow falls ill, जब अगर कभी कोई काऊ बीमार पड़ जाती है, it is treated by veterinary doctor, वो जो पशु डॉक्टर होते हैं ना उनको बुलाया जाता है। These cow gives plenty of milk, और उनको काऊ हमें दूध देती है। By selling the milk man, और वो दूध बेचने वाला दूध जो मिल्क मैन होता है उसके द्वारा वो बे-, वो हमें उसके द्वारा हमें मिलता है। The milkman earn his livelihood, यानी उससे उन, उसका क्या अपना रोजी रोटी उसी से चलता है।
तो ये हमने का इसका आंसर देख लिया। अब नेक्स्ट पॉइंट आते हैं। मेक ए स्नेक पपेट। एक स्नेक पपेट आपको बनाना है इसमें। मेक ए स्नेक पपेट में क्या दिखा, चलिए पढ़ते हैं। Take a old paper of socks. आपको एक सॉक्स लेना है, पुराने जो पुराने होते हैं सॉक्स वो आप ले लीजिएगा। Put one on your arm, उसको आपको एक अपने हाथों में पहनना है, आर्म यानी अपने भुजा में पहनना है। Stick button on bindi for eyes, और उसकी आपको बिंदी से या बटन जो होती है उसको आँख, आँख, आँख बनाने के लिए उस बटन का यूज आप कर सकते हैं। Cut out a long red strip of paper for using at the tongue, tongue and stick it in the place as so. तो उसके बीच में क्या करेंगे आप, जीभ बनाने के लिए लाल जो रेड कलर का एक स्ट्रिप यानी एक कागज़ आपको पट्टी काट कर चिपकाना है। इसके लिए देख सकते हैं पिक्चर में आप देखेंगे तो आपको आइडिया मिलेगा आपको। देखिए ये रेड कलर का ये एक आप रिबन ले लीजिएगा, उसको आप उसमें सिल दीजिएगा, चिपका दीजिएगा। आप one on the other side of paper make a V shaped cut. फिर इस पट्टी को एक दूसरे के सिरे को भी साइड में कट कर दीजिएगा, right. You snake is ready. अब लग रहा है ना, अब ये क्या आप सांप आपका रेडी हो गया, राइट। अब लग रहा है ना सांप जैसा, तो ऐसे आप ट्राई करिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट यू हैव लर्न। तो हम क्या समझे हैं इसको, कुछ, कुछ ये क्वेश्चन है, क्या लिखा है इसमें देखते हैं। The government has made a law that no one can catch and keep snake. सरकार ने जो कानून बना दिया है अभी, ना तो सर, जंगली जानवरों को हम पकड़ सकते हैं और ना ही उनको हम अपने पास रख सकते हैं। और what do you thinks about this law, तो कि मतलब ये तुम्हें क्या लगता है ये कानून सही है? Give reason for you answer and write in your own word. तो क्या कानून अगर नियम सही है या नहीं है, अपने उत्तर को एक कारण आपको बताना है और उसके कुछ वर्ड आपको लिखने हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा मेंशन की हूँ, बाकी आप, आप, आप भी लिख सकते हैं। देखिए रहा कुछ क्वेश्चन है, चलिए इसको पढ़ देते हैं। I think this law in the interest, interest of animals. I have seen many animals being used for entertainment and as means for earning li-, uh, livelihood, such as in circus, with snake charmers, charmers, etc. Of course, they take care of these animals because क्योंकि they earn their, uh, livelihood from them. उनसे क्या हमारे एनिमल्स से हमें अर्निंग भी होती है। Uh, Uh, but I think think the animals would be happy only the they are allowed in life freely in the natural habit, habitat nobody like slavery. Further, if any animal does any mistake during training or the show, the trainer uh, torture it which is really pathetic. Apart from these many hunters and poachers kill animals for their skin, tusk, horn, etc. After making the last such activity are checked, so I think is a good move. तो ये रहे इसके आंसर भी आप लिख लीजिएगा। तो बच्चों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कर लेना और लाइक भी कर देना। तो कमेंट बॉक्स में आप आपको ज़रूर टाइप करिएगा, अच्छा लगा हो तो गुड लिखिएगा। चलिए बच्चों अब नेक्स्ट वीडियो हम मेरा वीडियो ये सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल, जैसे ही मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँगा वो आपको जस्ट मिलेगा। ओके, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग एवरीवन।